हेलो दोस्तों, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारी इस YouTube channel become flashing expert में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मेरे पास एक इन्फिनिक्स कंपनी का फ़ोन आया हुआ है और जिसका मॉडल नंबर है Infinix Smart 4 प्लस। तो दोस्तों ये है मेरे हाथ में Infinix Smart 4 Plus और इसका एक्चुअल मॉडल नंबर है Infinix X680D। तो दोस्तों मेरे हाथ में जो फ़ोन है उस फ़ोन में पैटर्न लॉक लगा हुआ है। तो आज इस वीडियो में हम सिखाएंगे कि आप Infinix Smart 4 Plus का pattern lock, pin lock, password lock कैसे अनलॉक कर सकते हैं बिना किसी कंप्यूटर के, बिना किसी लैपटॉप के। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, पहले तो मैं आपको पैटर्न को ड्रॉ करके दिखा देता हूँ कि इस फ़ोन में पैटर्न लॉक लगा भी है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे एन बना दिया, यहाँ पे एन बना दिया और यहाँ पे एक एल शेप बनाना चाहूँगा। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे पैटर्न ड्रॉ करते हैं यहाँ पे सेकंड्स चलने लगे हैं और ये पीछे से कुछ इस तरीके का दिखता है ये डिवाइस। और ये है इन्फिनिक्स का स्मार्ट 4 प्लस मॉडल। तो दोस्तों इस वीडियो में हम सिखाएंगे आपको कि स्मार्ट 4 प्लस जो कि इन्फिनिक्स का डिवाइस है उसका pattern lock, pin lock, password lock कैसे अनलॉक कर सकते हैं घर बैठे ही बिना किसी कंप्यूटर के, बिना किसी लैपटॉप के। तो चलिए मैं आपको सिखाता हूँ कि कैसे इसको अनलॉक करना है। सबसे पहले आप देख लीजिए, फिर से मैं पैटर्न लॉक को ड्रॉ कर दूंगा, जेड बना दिया, एन बना दिया, जो भी कुछ नॉर्मल पैटर्न ड्रॉ करना था मैंने ड्रॉ कर दिया है। लेकिन अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसको बाईपास करना है, कैसे अनलॉक करना है, वो सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक देखिए। सबसे पहले पावर ऑफ, पावर ऑफ का बटन कुछ देर तक दबा के रखेंगे, इस तरीके का ऑप्शन आएगा, स्वाइप कर देंगे और आपका फ़ोन बंद हो जाएगा। अब आपको ये एक्स का थोड़ा सा लोगो दिखा, उसके बाद आपको आ, आपका फ़ोन बंद हो चुका है। ठीक है, अब आपको क्या करना है ध्यान से देखिएगा। मेरा कैमरा अगर फोकस कर पा रहा हो तो यहाँ पे देखिए, ये है पावर बटन, ये है पावर बटन, ये है volume down button and volume up button. तो अब आपको क्या करना है, simply power button and volume up button, ध्यान दीजिएगा वॉल्यूम डाउन बटन आपको नहीं प्रेस करना है, power button and volume up button, कुछ इस तरीके से power button and volume up button को दबा के रखना है दोस्तों। तो जैसे ही आपका ये जो इन्फिनिक्स का लोगो आ जाए या फिर इस तरीके से ऑप्शन आ जाए, आपको पावर बटन को छोड़ देना है। देखिए फिर से हम ट्राई करेंगे ताकि ये पूरी तरीके से ओपन हो, हो सके। तो यहाँ पे देखेंगे जैसे ही इन्फिनिक्स का लोगो आया, हमने पावर बटन को छोड़ दिया, लेकिन वॉल्यूम अप बटन को दबा कर रखा है। तो कुछ देर दबाने के बाद अब आप देखेंगे कि आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ चुका है, एक्स ओ एस लिखा हुआ है और लिखा हुआ है नो कमांड्स। अब नो कमांड्स का ऑप्शन जब आ चुका है तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं, आपका फ़ोन रिकवरी मेनू पे जा चुका है। अब इसको ओपन करने की बारी है। तो simply power button and volume up button, power button and volume up button को जल्दी से दबाकर कुछ इस तरीके से छोड़ देना है। देखिए power button and volume up button, बस इतना करते ही आपका फ़ोन रिकवरी मेनू में आ जाता है और आपके सामने पूरी डिटेल्स आ जाती हैं। अब आपको जाना कहाँ वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए ऑप्शन है वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट, तो इस पे जाना है। उसके लिए आपको पावर बटन को प्रेस कर देना है, वह फैक्ट्री डाटा रीसेट, और ऊपर लिख लिख दिया है तो कि आपका जो भी डाटा है वो डिलीट हो जाएगा। और मैं आपको भी अवेयर कराना चाहूँगा कि आपका जो भी डाटा हो वो इरेज हो जाएगा। तो सिंपली वाइप कैच पार्टीशन में हम क्लिक करेंगे, एक बार यस पे क्लिक करेंगे एंड पावर बटन को प्रेस कर देंगे। जैसे ही हम पावर बटन को प्रेस कर देते हैं तो ये कमांड चलने लगती है नीचे वाइपिंग कैच का। और ये सब होने के बाद सिंपली रिबूट सिस्टम नाउ पे क्लिक कर देना है पावर बटन को प्रेस करके। अब अब का आगे का प्रोसीजर क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। सिंपल सा स्टेप है दोस्तों, एज़ कंपेयर टू पहले के, पहले इस फ़ोन को ऑन होने में जितना वक्त लगता था उससे थोड़ा सा वक्त और लग सकता है। अप्रॉक्सीमेटली एक मिनट दो मिनट का टाइम लग सकता है फ़ोन को ऑन होने में। तो बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, प्लीज़ वेट करें और थोड़ा सा पेशेंस रखें, ठीक है दोस्तों। अगर आप पेशेंस रखते हैं तो आप अपने किसी भी फ़ोन का डिवाइस का लॉक तोड़ना या फिर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कोई भी कार्य करना होता है तो आप परफेक्टली कर लेते हैं, ठीक है। तो आपको पेशेंस रखना आना चाहिए दोस्तों। अब मैं आपको कुछ बातें ज़रूरी बता देता हूँ, जैसा कि आपको अपने फ़ोन का पैटर्न लॉक तोड़ना है, पिन लॉक तोड़ना है, कोई भी लॉक तोड़ना है तो सबसे पहले तो अपनी फ़ोन की बैटरी को ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट फिफ्टी परसेंट charge कर लें। उसके बाद का प्रोसीजर आपको ये मेक श्योर कर लेना है कि जो भी आपके फ़ोन का डेटा है, जैसे लाइक फ़ोटोज़, वीडियोज़, डॉक्यूमेंट, कुछ भी, वो सब कुछ डिलीट हो जाएगा। इस बात को आपको आ, पहले से चेकआउट कर लेना है और अगर आपके समझ में आता है तो क्लिक कीजिए, वरना आप कोई दूसरा मेथड ट्राई करने की कोशिश कीजिए जो कि आपका पैटर्न याद आ सकता है या फिर और भी कुछ चीज़ें हैं जो आप ट्राई कर सकते हैं। अब बात आ गई कि अगर अगर आपका फ़ोन जस्ट लाइक ये हमने हार्ड रीसेट कर दिया, तो हार्ड रीसेट करने के बाद आपसे एफ आर पी लॉक माँगता है। जस्ट लाइक आपसे बोलता है कि आप अपना पुराना जीमेल अकाउंट और पासवर्ड डाल कर एंटर कीजिए और अपने फ़ोन को एक्सेस कर लीजिए। तो उस केस में वीडियो का डिस्क्रिप्शन पार्ट में जाइए, उसका एफ आर पी का वीडियो यहाँ पे मिल जाएगा। तो फाइनली आप ऑन हो चुके हैं और इस स्टार्ट बटन पर मैंने क्लिक कर दिया। यहाँ से कंट्री को सेलेक्ट करूँगा तो मैं इंडिया से हूँ तो इंडिया सेलेक्ट कर दिया मैंने और नेक्स्ट बटन पर मैंने क्लिक कर दिया है। जैसे ही मैं स्किप बटन पर क्लिक करूँगा, स्किप बटन पर क्लिक करते ही फिर से स्किप बटन पर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पे टिक मार्क पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे दोस्तों। ऐसे ही क्लिक कर देने के बाद थोड़ा सा वेट कर लेना है। अब आ गया आपसे more more and accept, accept button पे क्लिक करना, स्किप एनीवे, स्किप ओके। अब स्टार्ट बटन पे क्लिक कर देना है। ध्यान दीजिएगा, स्टार्ट बटन पे जैसे ही आप क्लिक कर देते हो तो तो जैसे ही आप स्टार्ट बटन पे हम क्लिक कर देंगे दोस्तों, तो अब आपका फ़ोन XOS launcher को रन करेगा अपने फ़ोन में और तुरंत आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा। अब मैं आपको सेटिंग में ले जाकर इसका मॉडल नंबर दिखाना चाहूँगा। सेटिंग में मैं गया, ऊपर ही दिख जाएगा my phone, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे थोड़ा सा मेरा कैमरा अगर फोकस कर पा रहा हूँ तो यहाँ पे मॉडल है Infinix Smart 4 Plus, जो जो कि मैंने आपसे बताया था X6D, और यहाँ पे इसका मॉडल है और यहाँ पे एंड्रॉयड वर्जन है, एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच लेवल है, सब कुछ यहाँ पे बताया गया दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस वीडियो से आपकी ज़रा भी हेल्प हुई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks, thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।